खबर Samay Jagat में आपका स्वागत है। मैं हर्षिता जौहरी, आई नजर डालते हैं देश प्रदेश से जुड़ी तमाम खबरों पर। सरकार द्वारा समर्थन मूल्य पर खरीदी जा रही धान को बेचने के लिए धान खरीदी केंद्रों में पंजीयन के मैसेज के बाद अपनी अपनी धान लेकर किसान खरीदी केंद्र तक पहुंच रहे हैं, परंतु डोंगरिया कैब में परसवाड़ा एवं चंदना धान खरीदी केंद्र में बारदानों की कमी व फटे हुए बारदाने मिलने से किसानों को खासी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। किसानों का कहना है कि बारदाना पुराने व फटे हुए मिलने के कारण अपनी धान को पलटने में परेशानी हो रही है, जिसकी शिकायत खरीदी प्रभारी से की गई, परंतु खरीदी प्रभारी का कहना है कि ठेकेदार द्वारा जिस तरह के बारदाने दिए जा रहे हैं वैसे ही बारदाने किसानों को दिए जा रहे हैं, जिसकी जानकारी मैंने अपने उच्च अधिकारियों से की है। इस पूरे मामले में पूर्व विधायक दरबू सिंह उइके ने आरोप लगाते हुए कहा कि डीएमओ एवं बारदाने के ठेकेदार की आपसी साठगांठ होने के कारण पुराने व फटे हुए बारदाने दिए जा रहे हैं। आपको बता दें कि पंजीयन के द्वारा एसएमएस के माध्यम से किसानों को अपनी धान खरीदी केंद्र में लाना होता है और जिस दिन का पंजीयन होता है उस दिन उनकी धान खरीदी जाती है, परंतु धान खरीदी केंद्रों में बारदानों की कमी व फटे बारदाने होने की वजह से किसान समय पर अपनी धान नहीं तौल पा रहा है। ऐसे में पूर्व विधायक दरबू सिंह उइके का कहना है कि जिला मुख्यालय के अधिकारी एवं जिन्हें बारदाने का टेंडर दिया गया है उस ठेकेदार के बीच आपसी किसी लेन देन की वजह से इस तरह का कृत्य को अंजाम दिया जा रहा है।
ये जो बारदाने आपको मिले ये फटे मिले ना?
हाँ।
इसमें भरने में परेशानी हो रही?
हो तो रहा है।
क्या लगाते हो इनमें पैरा?
और लगाने योग्य लगाते नहीं तो सब रिजल्ट अब फेंक दिए पाँच सात।
अच्छा। फिर ऐसे में परेशानी?
होगा बहुत परेशानी।
अच्छी कंडीशन है। पूरे एक भी बोरी साबित नहीं है, एक भी बोरी जो उठा के जो कचरे में रहते हैं, ऐसे बोरी को ला लिया गया है और यहाँ सिलाई मार मार के दे रहे हैं।
जी।
तो जो रद्दी में थे, जो जिन लोगों के जो ठेकेदार के यहाँ या व्यापारी के यहाँ, मिल मालिकों के यहाँ जो बोरियाँ जो है रद्दी में थे, उन बोरियों को ला करके कैप के अंदर में सिलाई कर करके इनसे काम चलाया जा रहा है। अब चूँकि जो है यहाँ पर जो धान खरीदी केंद्र प्रभारी है उसको दबाव है, इस चीज़ का दबाव है कि वो इमीडिएटली वो अगर प्रभारी जो है अब उसको आज रात में उसको ऑनलाइन करना है।
जी।
अब उसके पास में फटी हुई बोरियां हैं तो वो ये भी नहीं कह सकता कि अब मैं कैसा करूँगा। तो ऐसी स्थिति में अब वो उन फटी बोरियों पे काम चला रहा है।
अच्छा।
तो चूँकि यहाँ पर डीएमओ का भी दौरा हुआ है, पर उसने सब कुछ देखा है, पर ये फटी बोरियों को नहीं देखा। अब इसका मतलब सीधे सीधे है कि डीएमओ ये फटी बोरियों पे साठ गांठ किया है और लाखों का व्यापारी के साथ बात साथ साठ गांठ करेंगे। ये मुझे पूरी तरह से शंका है, इसलिए ये फटे बोरियां जानबूझ करके यहाँ जो रद्दी में थे उन बोरियों को यहाँ पर खपत किया जा रहा है।
खबर Samay Jagat के लिए परसवाड़ा से संजय अजीत की रिपोर्ट।
पर Samay Jagat, एक संदेश पूरा देश।